लखनऊ से अब खबर, जहाँ swami prasad maurya की बढ़ने वाली है मुश्किलें, जहाँ swami prasad maurya पर FIR दर्ज हुई है। रामचरितमानस पर विवादित बयान देने पर FIR दर्ज की गई है। हजरतगंज कोतवाली में दर्ज हुई है FIR, जहाँ ऐशबाग के शिवेंद्र मिश्रा ने दर्ज कराई है FIR. तो देखिए, कहीं ना कहीं मुश्किलें अब बढ़ने वाली हैं swami prasad maurya की, जो उन्होंने बयान दिया है रामचरितमानस को लेकर, उसको लेकर अब उनके खिलाफ FIR दर्ज कर ली गई है। अब इसी के संज्ञान के चलते कार्रवाई भी की जाएगी। आपको बता दें, ऐशबाग के शिवेंद्र मिश्रा हैं जिन्होंने ये FIR दर्ज कराई है। अब इसको लेकर किस तरीके से घिरते हैं आने वाले दिनों में, ये देखना महत्वपूर्ण रहेगा, क्योंकि उन्होंने जो बयान दिया है कहीं ना कहीं वो भावनाओं को आहत करने वाला है। swami prasad maurya ने बिना सोचे समझे ऐसे धार्मिक ग्रंथ जो कि कहीं ना कहीं हिंदुओं की, लाखों करोड़ों हिंदुओं की आस्था से जुड़ा हुआ है, उस पर उन्होंने बड़े सवाल खड़े किए हैं। साथ ही प्रतिबंध लगाने की जो मांग की है उन्होंने, उसको लेकर कई संतों ने भी अपनी नाराजगी जताई है और इसी के चलते अब swami prasad maurya पर FIR दर्ज करा दी गई है। अपडेट लेते हैं, हमारे संवाददाता नीलेश चौहान हमारे साथ जुड़ गए हैं। नीलेश, क्या कुछ जानकारी देखा है, FIR दर्ज हो गई है swami prasad maurya के खिलाफ, किस तरीके से अब कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि कहीं ना कहीं इस बयान ने उनके लोगों की भावनाओं को आहत किया है। लाखों लोग जो रामचरितमानस पढ़ के बड़े हुए हैं, जो बच्चे भी हैं, कहीं ना कहीं उनकी आस्थाओं को ठेस पहुंची है और इसके चलते उन पर यह FIR दर्ज की गई है।
देखिए, बिल्कुल रामचरितमानस को लेकर जिस तरीके से swami prasad maurya ने बयान दिया था और काफ़ी विवादित बयान रहा, जिसके बाद uttar pradesh की सियासत की अगर हम बात करें तो सियासत में तमाम लोग जो है swami prasad maurya पर तंज कसते हुए नजर आए। खासतौर पर अगर हम सनातन धर्म और हिंदू धर्म की बात करें तो कहीं ना कहीं तमाम ऐसे लोग हैं जिन्होंने इसका विरोध जताया है। और राजधानी लखनऊ की अगर हम बात करें तो राजधानी लखनऊ में कई थानों में swami prasad maurya के खिलाफ तहरीर दी गई है। उनका साफ तौर पर कहना है कि swami prasad maurya ने रामचरितमानस जैसे पवित्र ग्रंथ की जो है पवित्रता को भंग करने की कोशिश की है, साथ ही साथ हिंदू आस्था के साथ खिलवाड़ करने का काम किया है। लखनऊ की अगर हम बात करें तो हजरतगंज हो चौक, उसके साथ साथ आलमबाग थाने में इनके खिलाफ तहरीर दी गई है और कई ऐसे संगठन हैं जिन्होंने विरोध प्रदर्शन भी राजधानी के अंदर किया है। अगर हम बात करें तमाम राजनेताओं की तो उन्होंने भी swami prasad maurya के इस बयान को लेकर आपत्ति जलाई, जताई है। साफ तौर पे अगर हम बात करें शिवपाल यादव की तो शिवपाल यादव ने भी कहा है कि इस तरीके का बयान पार्टी का बयान नहीं हो सकता और swami prasad maurya का व्यक्तिगत बयान होगा। वहीं अगर हम भाजपा नेत्री अपर्णा यादव की बात करें तो अपर्णा यादव ने साफ तौर पे कहा कि रामचरितमानस अपने आप में एक पवित्र ग्रंथ है और भगवान श्री राम अपने आप में एक ऐसा नाम है जो लोगों को जीने का तरीका सिखाता है, परिवार कैसे एक साथ रहता है उसका तरीका सिखाता है और आ, जो परिवार के बड़े लोग होते हैं उनका सम्मान कैसे करना है, उनके आदर्शों पे कैसे चलना है, वो तमाम सीख हमको राज रामचरितमानस से मिलती है। उसके अलावा अगर हम बात करें हिंदुस्तान के बाहर, तो हिंदुस्तान के बाहर भी तमाम ऐसे लोग हैं जो रामचरितमानस का स्मरण करते हैं, पाठ करते हैं और समय समय पर जो है रामचरितमानस से जैसे जुड़े हुए जो कार्यक्रम होते हैं उनमें भी वो सम्मिलित होते हैं। तो ऐसे में swami prasad maurya का जो ये बयान आया है उसमें ये साफ होता है कि swami prasad maurya का ये बयान काफ़ी विवादित रहा है। और साथ ही साथ अगर हम बात करें जो हिंदूवादी संगठन है उन्होंने एक तरफ इनके खिलाफ मोर्चा खोल रखा है, दूसरी ओर जगह जगह पर इनके पुतले जलाए जा रहे हैं। uttar pradesh की राजधानी लखनऊ के साथ अगर हम uttar pradesh के अलग हिस्सों की बात कर ले, चाहे वो कानपुर हो, दिल्ली एनसीआर के जिले हों, वहां पर भी लगातार आज विरोध प्रदर्शनों का दौर चलता रहा, जहां पर swami prasad maurya के पुतले फूके गए हैं। कहीं ना कहीं श्री रामचरितमानस की अगर हम बात करें तो श्री रामचरितमानस अपने आप में ये बृहद पुराना ग्रंथ है जिसमें तमाम ऐसे चौपाइयां हैं, दोहे हैं जो लोगों को जीने का तरीका सिखाते हैं। ऐसे में जो swami prasad maurya का बयान है उसमें तमाम जो समाजवादी पार्टी के नेता हैं, चाहे हम मनोज पांडे विधायक की बात कर लें, लखनऊ के विधायक रविदास मल्होत्रा की बात कर लें, सभी ने कहा है कि वो उनका व्यक्तिगत बयान हो सकता है, पार्टी से इसका कोई लेना देना नहीं है। ऐसे में देखना होगा कि swami prasad maurya के खिलाफ जब जगह जगह पर मुकदमे दर्ज कराए जा रहे हैं तो क्या कुछ कार्रवाई uttar pradesh पुलिस की तरफ से की जाती है, क्योंकि लगातार uttar pradesh सरकार और uttar pradesh पुलिस ये बयान जारी करती है, दिशा निर्देश जारी करती है कि uttar pradesh के अंदर कहीं भी धार्मिक उन्माद फैलाने वाला कोई भी व्यक्ति होगा तो त्वरित उसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। तो ऐसे में सवाल ये उठता है कि swami prasad maurya ने इतना बड़ा बयान दिया, उसके बाद जो है समाजवादी पार्टी की तरफ से क्या कुछ एक्शन लिया जाता है, क्योंकि इसमें swami prasad maurya का जो बयान है वो पार्टी से भी जोड़कर देखा जा रहा है कि पार्टी क्या कुछ एक्शन लेगी। एक और जहां नेताजी की चर्चा होती कि नेताजी ने राम भक्तों के ऊपर कैसे गोलियां चलाई थी, दूसरी ओर अब अखिलेश यादव का नाम भी सुर्खियों में है कि कहा जा रहा है कि अखिलेश यादव swami prasad maurya के ऊपर अगर कार्रवाई नहीं करते तो साफ जाहिर हो जाता है कि अखिलेश यादव भी कहीं ना कहीं राम भक्त जो है उनको नाराज करते हुए दिखेंगे। हालांकि अगर हम बात करें 2024 की, तो 2024 में लोकसभा चुनाव है, उससे पहले ये बड़ा विवादित बयान swami prasad maurya की तरफ से दिया गया है जो uttar pradesh की सियासत में खलबली मचाए हुए है। अब देखना होगा जो हिंदूवादी संगठन है, भारतीय जनता पार्टी है और दूसरे जो संगठन है वो किस तरीके से swami prasad maurya का जो ये बयान है उसको देखते हैं और साथ ही साथ किस तरीके से uttar pradesh के अलग अलग हिस्सों में विवाद जो चल रहा है, प्रदर्शनों का दौर चल रहा है, वो कब तक थमेगा। फिलहाल अगर हम अयोध्या की बात कर लें तो अयोध्या के तमाम ऐसे साधु संत हैं जिन्होंने उनके बयान को लेकर आपत्ति जताई है। उनका साफ तौर पे कहना है कि swami prasad maurya अगर इस बयान को लेकर माफी नहीं मांगते हैं या फिर जिस तरीके से उन्होंने इस बयान को कोट किया है उसको लेकर अगर swami prasad maurya की तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं दी जाती है तो अयोध्या के साधु संत भी swami prasad maurya के खिलाफ मोर्चा खोल सकते हैं। अब देखना होगा कि uttar pradesh पुलिस इस पूरे प्रकरण को कैसे मैनेज करती है, क्योंकि ये हिंदू आस्था से जुड़ा हुआ बड़ा मामला है। क्योंकि जब भी रामचरितमानस की बात आई है तो एक आ, समाज को उदाहरण उदाहरण देने वाली तमाम दोहों को प्रस्तुत किया गया है, राम राम जी के चरित्र को प्रस्तुत किया गया, कैसे उन्होंने अपने पिता के आदेश का पालन करने के लिए चौदह साल वनवास किया, उनके ऊपर ये जो है।
ग्रंथ लिखा गया है। साफ तौर पे swami prasad maurya जिस तरीके से कह रहे थे कि उसमें तमाम ऐसी चौपाइयां हैं जो जात सूचक हैं, उन तमाम चीज़ों को लेकर लोगों ने आपत्ति जताई है। हालांकि कुछ ऐसे भी लोग मिले जिन्होंने कहा कि अगर swami prasad maurya को रामचरितमानस से आपत्ति है तो गोस्वामी तुलसीदास जिन्होंने रामचरितमानस की रचना की और swami prasad maurya के नाम में भी स्वामी आता है, तो स्वामी प्रसाद पहले अपने नाम से स्वामी और प्रसाद हटा दें, उसके बाद बात की जाएगी, क्योंकि जो रामचरितमानस है लोगों के चरित्र को बेहतर बनाता है, साथ ही साथ लोगों को जीने का सलीका सिखाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसे में swami prasad maurya का ये बयान जो है उसको लोग खुलकर उसका विरोध कर रहे हैं और जगह-जगह पर इनके खिलाफ मुकदमे भी दर्ज कराए जा रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल नीलेश, अब देखिए कहीं ना कहीं पुलिस का क्या इस पूरे मामले में हस्तक्षेप रहता है, ये देखना महत्वपूर्ण रहेगा। बहुत शुक्रिया।